वाराण सी में जेपी नड़ा ने काल भारव के दर्शन पूजन के काशी में कई कारिक्रवों में शामिल पूजे काशी में दर्शन पूजन के बाद चाय की चुसकी लेते नजर आए जेपी नड़ा पीम मोधी के लिए आज नड़ा का चुनावी कैम्पेन वारानसी में पीम मोधी के लिए राजसबा सांसद लक्षमड का डोर टोर कैमपेंड पीम मोधी के लिए जरता से वोट अपील की प्रेवंत्रिया में शाकाज धुआधार प्रचार यूपी की बची सीटों पर लगाएंगे जोर कुशी नगर सलेंपूर चंदौली में रैली सीम यूगी आज घोसी, बलिया, रॉबर्ट्स गंज में चुनावी रैली को समबोधित करेंगे बारानसी में वकीलों से समबाद करेंगे राहूल गांदे बिहार में भरेंगे हूं कार पटना साहे पाटली पुत्र आरा में जनता से मांगेंगे समर्धन अर्विंद केजरिवाल का आज अमर्ध सब में टाउन हॉल कारिक्रम जलंधर और लुधियाना में होने वाले रोट्शो में शामिल होंगे कॉंग्रस की स्टार प्रचारक प्रियांका गांदे अजे माचल दौरे पर कांगडा चमबा शापूर में जन सभाव को संबोधन करेंगी अखिलेश आदव ने सात्वे फेज के प्रचार में जोकी ताकत गाजिपूर में अफजाल अंसारी के लिए वोट मांगेंगे चंदौली में भी करेंगे अपील नतीजों से पहले एक जुन को कॉंग्रेस अध्यश खडगे ने बुलाई सूत्रों के मुताबिक इंडिया गडबंधन की बैठक इंडिया गडबंधन को तीन सौसी जीतने का भरुसा इंडिया गडबंधन की तरफ से पीएम चेहरे पर खडगे का बड़ा बयान बोले चुनापके बाद गडबंधन के लोग एक साथ बैठकर पैसला लेंगे कॉंग्रिस ने ताशो गैलोत का बयान कहा पीएम मोदी की भाशा को जनता नापसंद कर रही है खडगे राहूल के दबाव में पीएम मोदी अमिचा खब राए दिली किसी ये मर्विंद केजरिवाल ने सुप्रिम कोर्ट में याचिका दाखिल की अंतरिम बेल साथ दिन बढ़ाने की मांग विमारी का हवाला देकर जाच के लिए ये वक्त मांगा विभव कुमार की जमानत याचिका पर 30 अजारी कोर्ट में सुनवाई जारी स्वाती मालिवाल से मारपीट में आरोपी है विभव कुमार अफजाल अंसारी के अपील पर आज इलाबाद हाई कोट में सुनवाई हाई कोट के फैसले पठीका है अफजाल का चुनावी भविश्य मत्रश्रिकिष्ट जन भूमी और शाही इदगाह मस्जिद विबाद याचिकाओ की पोश्रियता पर आज भी इलाबाद हाई कोट के सुनवाई उत्राखंट के रिशिकेश में सीम धामी ने चार धाम यात्रा की तैयारियों को परखा अधिकारियों को यात्रा सुगम बनाने के निर्देश चारिके पशिम मंगाल के तटी इलाके में हुआ चक्रवाती तूफान विवल का लैंडपॉल 155 किलोमेटर फुती घंटा की रफ्तार से चली हवा तूफान की वज़े से कुलकाता शहर में जबरदस्थ बारिश समुद्र तट से ठकराते हुए आगे बढ़ा तूफान महा तूफान की असर से पशिम मंगाल के कई हिस्सों में भारी बारिश पुर्व मिदिनापुर में जबकरवर्च से बादर पशिम मंगाल के 24 परगना में तूफान के असर से उड़ गर पे एंडी आरेफ की टीम ने सडक से पेड को हटा कर आवाजाही शुरू दे पशिम मंगाल के गवर्णर स्टीवी आनद बोस ने तूफान से मची तबाही वाल इलाकों का दौरा किया राजभवन की टाप्स फोर्स के लोगों की मदद के रेड़ बिश्ट किया पशिम मंगाल के तूफान ग्रेमल से मची तबाही एंडी आरेफ की टीम रेस्क्यू काम में जुटी संदेश खाली सुंदरबन में चक्रबाती तूफान से भारी रुपसान तूफान को देखते हुए बंग्लादेश ने सम्वेदर्शी लिलाकों में आठ लाक से जादा लोगों को शिफ्ट किया अगले आदेश तक सभी सुल्स पाद पश्चिम बंगाल दक्षिर बंग्लादेश ओडिशा के समुदरी तट तूफान का लड़ भारी बारिश की भी सभागना पश्चिम बंगाल में आई चक्रबाती तूफान से हवाई से वाव पर पड़ा असर पुलकाता एपोर्ट पर उडानों में देरी महराष्ट के सोलापुर में तेज हवा के साथ भारी बारिश से नुपसान केले की खेती पर आंधी तूफान का बढ़ा सर पेट्रोल पंपी टीन चेट चतिक्रत महराष्ट में मौनसून की पुर्व तयारियों को लेकर सीम एकनाथ चिंदे ने बैठक बुलाई डिप्टि सेम देविंदर परणवीज भी इस बैठक में शामिल रहे राज़कोर्ट में टीरपी गेम जोन में हुए हाथसे का CCTV फुटिज सामने आया बिल्दिंग करते समय निखली चिंदारी से लगी थी आग